हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल Sikandar Classes पर। आज हम लोग क्षेत्रमिति, क्षेत्रमिति का ऑब्जेक्ट, क्षेत्रमिति का जितने भी Formula हैं उसको देखेंगे। यह जो है Formula, क्षेत्रमिति के Formula का पार्ट थर्ड वीडियो है, पार्ट थर्ड वीडियो है, जिसमें हम लोग वृत्त से संबंधित जितने भी Formula है उसको देखेंगे। क्षेत्रमिति के वृत्त से संबंधित जितने भी Formula है उसको देखेंगे, वृत्त से संबंधित जितने भी Formula Theory है उसको देखेंगे। यह जो है सभी क्लास के लिए महत्वपूर्ण है, सभी क्लास के लिए महत्वपूर्ण है। क्लास सेवेंथ हो, एट हो, नाइन्थ हो, टेंथ हो या Competition वाला है, सभी के लिए महत्वपूर्ण है। सभी लोग अच्छे से इसको एक बार अच्छे से देख लें और याद कर लें, क्योंकि जो भी एग्जाम दीजिएगा Competition का या कोई भी एग्जाम है उसमें बार बार इससे पूछा जाता है। वृत्त से संबंधित से Formula एक दो को पूछा जाता है। चलिए देर न करते हुए शुरू करते हैं। यदि आप लोग चैनल पर नया हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा लें। चलिए देर न करते हुए शुरू करते हैं। पहले जानेंगे वृत्त के बारे में। किसके बारे में जानेंगे? वृत्त के बारे में कि वृत्त है क्या, वृत्त है क्या। तो किसी समतल में एक निश्चित बिंदु से समान दूरी पर स्थित समस्त बिंदुओं से बनी आकृति को क्या बोलते हैं? वृत्त कहते हैं। जैसे एक, एक निश्चित ही बिंदु रहेगा, ये क्या रहेगा? निश्चित बिंदु रहेगा। और इससे समान दूरी पर, इससे समान दूरी पर माने यहाँ जितना दूरी है उतना ही यहाँ भी दूरी रहेगा, उतना ही यहाँ भी दूरी रहेगा, उतना ही यहाँ दूरी रहेगा, और समस्त बिंदु माने यहाँ पर से मिला देंगे तो ये क्या बन जाएगा? वृत्त बन जाएगा। माने समस्त दूरी से, मतलब एक समतल में सम, किसी समतल में एक निश्चित बिंदु से समान दूरी रहना चाहिए, इसकी दूरी और इसकी दूरी, इसकी दूरी आपस में सब क्या रहना चाहिए? बराबर रहना चाहिए। तो जो ये आकृति बनेगा उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? वृत्त। क्या बोलते हैं? वृत्त। क्या बोलते हैं? वृत्त। कहेगा वृत्त जो है किसका समुच्चय है? तो वृत्त जो है बिंदुओं का समुच्चय होता है। वृत्त जो होता है बिंदुओं का समुच्चय होता है। को पूछा वृत्त क्या है? तो कोई समतल में, किसी समतल में एक निश्चित बिंदु से समान दूरी पर स्थित समस्त बिंदुओं से बनी आकृति को बनाने, एक बिंदुओं से मिलकर बनी आकृति को वृत्त कहते हैं। वृत्त की सभी त्रिज्याएं आपस में क्या होती है? बराबर होती है। वृत्त, एक वृत्त की जितनी भी त्रिज्या होती है सब आपस में क्या होती है? बराबर होती है। जैसे एक वृत्त बना देंगे तो इसमें जितने भी त्रिज्या होगा सब आपस में क्या होगा? बराबर होगा। त्रिज्या को हम लोग आर से दर्शाते हैं। किसे दर्शाते हैं? किसे दर्शाते हैं? आर से। वृत्त की त्रिज्या किसे दर्शाते हैं? आर से। को पूछ देगा कि वृत्त की सभी त्रिज्याएं, कोई वृत्त है उसका सभी त्रिज्या आपस में क्या होती है? बराबर की बराबर नहीं होती तो बोलेंगे बराबर होती है। चलिए समझ में आ गया होगा वृत्त के बारे में और त्रिज्या के बारे में। फिर एक बार करते हैं वृत्त है क्या, वृत्त कहते किसको हैं? तो कोई समतल रहेगा उसमें एक निश्चित बिंदु से समान दूरी पर स्थित समस्त बिंदुओं से बनी आकृति को क्या बोलते हैं? वृत्त बोलते हैं।
चलिए आगे बढ़ जाते हैं। आप जानते हैं वृत्त की जीवा किसके जानते हैं? वृत्त की जीवा है क्या? तो वृत्त पर दो बिंदुओं को मिलाने वाली रेखाखंड को हम लोग वृत्त की जीवा कहते हैं। वृत्त पर दो बिंदुओं को मिलाने वाली रेखाखंड को क्या बोलते हैं? जीवा बोलते हैं। जैसे ये देखिए वृत्त है, ये क्या है? वृत्त है, ये क्या है? वृत्त है। तो वृत्त पर दो बिंदुओं को मिलाने वाली रेखाखंड, तो वृत्त को दो बिंदु मैंने एक देखिए यहाँ से यहाँ कर दे रहे हैं, इसको क्या बोलेंगे? जीवा। क्या बोलेंगे? वृत्त की जीवा बोलेंगे। तो वृत्त की जीवा क्या है? तो वृत्त पर के दो बिंदुओं को मिलाने वाले रेखाखंड को क्या बोलते हैं हम लोग? जीवा बोलते हैं। क्या बोलते हैं? जीवा बोलते हैं। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अच्छे से हम लोग जब क्लास करेंगे तो उसमें बढ़िया से यहाँ से खाली सिर्फ समझ जाइए थोड़ा सा। करा वृत्त छेदक रेखा क्या है? छेदक रेखा क्या है? तो वृत्त को दो अलग अलग बिंदुओं पर प्रतिच्छेद करने वाली रेखा को हम बोलते हैं छेदक रेखा। वृत्त को दो अलग अलग बिंदुओं पर काटने वाली या प्रतिच्छेद करने वाली रेखा को ही क्या बोलते हैं? छेदक रेखा कहते हैं, बोलते हैं। क्या बोलते हैं? छेदक रेखा बोलते हैं। चलिए आगे जानते हैं चाप क्या है। वृत्त के एक सतत खंड को चाप बोलते हैं। वृत्त के एक सतत खंड को क्या बोलते हैं? चाप बोलते हैं। वृत्त के एक सतत खंड को क्या बोलते हैं? चाप बोलते हैं। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। यहाँ थोड़ा थोड़ा सा हम लोग जानते जान लेते हैं, फिर आगे हम लोग डिटेल से पढ़ेंगे, अच्छे से फिगर बना के समझ समझ कर पढ़ेंगे। चलिए आगे जानते हैं केंद्रीय कोण। केंद्रीय कोण क्या है? तो किसी वृत्त के केंद्र पर वृत्त की जीवा द्वारा बनाया गया कोण केंद्रीय कोण कहलाता है। कोई वृत्त रहेगा उसके केंद्र पर जीवा द्वारा बनाया गया कोण को ही क्या बोलते हैं? केंद्रीय कोण बोलते हैं। क्या बोलते हैं? केंद्रीय कोण बोलते हैं। जैसे ये क्या है? वृत्त है। ये वृत्त का क्या हो जाएगा? केंद्र हो जाएगा। तो इस जीवा द्वारा ये क्या हो जाएगा? जीवा हो जाएगा। तो इसके द्वारा जो ये देखिए यहाँ से ऐसे और ऐसे केंद्र पर जो कोण बनेगा, मानी ये कोण जो बनेगा उसी को बोलते हैं केंद्र, केंद्रीय कोण। समझ में आ गया होगा केंद्रीय कोण है क्या। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। वृत्त का व्यास, वृत्त का व्यास है क्या? तो वृत्त के सबसे बड़ी जीवा को वृत्त का व्यास कहते हैं। वृत्त का जो सबसे बड़ा जीवा रहेगा उसी को हम लोग क्या बोलते हैं? वृत्त का व्यास बोलते हैं। वृत्त के सबसे बड़ी जीवा को क्या बोलते हैं? वृत्त का व्यास बोलते हैं। इसे हम लोग दर्शाते किससे हैं? डी से। वृत्त के व्यास को दर्शाते हैं डी से। Formula क्या होता है? डी बराबर टू आर. डी बराबर क्या होता है? टू आर वन, टू गुण त्रिज्या, मतलब व्यास बराबर कहेगा तो टू गुने क्या होती है? त्रिज्या। टू गुने क्या होता है? त्रिज्या। व्यास बराबर टू गुने त्रिज्या माने टू गुने आर, टू आर, जिसको कहते हैं टू आर. मतलब त्रिज्या का दुगुना को हम लोग व्यास बोल सकते हैं। त्रिज्या के दुगुना को ही क्या बोलते हैं? व्यास बोलते हैं। वृत्त की त्रिज्या के दुगुने को क्या बोलते हैं? व्यास बोलते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। वृत्त की परिधि, वृत्त की परिधि या परिमाप क्या है? वृत्त की परिधि या परिमाप कहते किसको हैं? ध्यान समझिएगा, वृत्त की परिधि या परिमाप क्या है? तो वृत्त के चारों ओर, वृत्त के चारों ओर तय की गई दूरी, तय की गई दूरी को वृत्त की परिधि या परिमाप कहते हैं। वृत्त के चारों ओर तय की गई दूरी को ही क्या बोलते हैं? वृत्त की परिधि या परिमाप कहते हैं। वृत्त की परिधि या परिमाप कहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं।
चलिए अब जानते हैं पाई के बारे में। किसके बारे में जानते हैं? पाई के बारे में। तो वृत्त की परिधि तथा व्यास के अनुपात सदैव अचर या नियत रहता है। वृत्त के परिधि, वृत्त की परिधि और उसका जो व्यास है, वृत्त की परिधि और वृत्त का व्यास का अनुपात जो सदैव क्या रहता है? अचर रहता है, अचर या नियत रहता है। तो इस नियत या अचर अनुपात को ही, को एक ग्रीक यूनानी अक्षर पाई से सूचित करते हैं। पाई से क्या करते हैं? सूचित करते हैं। जो ये अचर अनुपात है उसको एक ग्रीक अक्षर पाई से सूचित करते हैं। पाई से क्या करते हैं? सूचित करते हैं। पाई से क्या करते हैं? सूचित करते हैं। अर्थात वृत्त की परिधि तथा व्यास के अनुपात सदैव एक नियत रहता है, अनुपात एक सदैव नियत रहता है। इस नियत अनुपात को ग्रीक यूनानी अक्षर पाई से सूचित करते हैं। तो वृत्त की परिधि बटे वृत्त की परिधि बटे पाई, वृत्त की परिधि बटे व्यास बराबर क्या होता है? पाई। वृत्त के परिधि बटे व्यास बराबर क्या होता है? पाई। जैसे वृत्त की परिधि क्या होता है? टू पाई आर. वृत्त की परिधि आगे पढ़ेंगे हम लोग, टू पाई आर. और क्या होता है? व्यास क्या होता है? तो टू आर. तो टू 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 कट जाएगा, आर से आर कट जाएगा, बचेगा क्या? पाई। क्या और क्या बचेगा? पाई बचेगा। थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है, पहली पहली बार है तो लिखने में नहीं बन रहा है, कैसे लिखा जाता है थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है, आप लोग थोड़ा सा इतना समझ जाइएगा। चलिए आगे जानते हैं, आगे समझते हैं। एक महान गणितज्ञ आर्यभट्ट ने, किसने? आर्यभट्ट ने पाई का सन्निकट मान दिया था। कहेगा कि पाई का सन्निकट मान किसने दिया था? आर्यभट्ट ने, जो लगभग कितना था? पाई का मान जो लगभग था बासठ हजार आठ सौ बत्तीस बटे बीस हजार। पाई का मान बासठ हजार आठ सौ बत्तीस बटे कितना था? बीस हजार होता है, जो लगभग कितना बराबर है? तो three point one four one six के बराबर होता है। परंतु इसका व्यवहारिक कार्यों में पाई का सन्निकट मान बाईस बटे सात या थ्री पॉइंट वन लिया जाता है। लेकिन पाई, पाई का जो है व्यवहारिक कार्यों में पाई का सन्निकट मान कितना लेते हैं? बाईस बटे सात लेते हैं। कितना लेते हैं? बाईस बटे सात या थ्री पॉइंट वन फोर लेते हैं, थ्री पॉइंट वन फोर लेते हैं। तो कहेगा पाई का सन्निकट मान कितना है? तो बाईस बटे सात या थ्री पॉइंट वन फोर लिया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं, समझ में आ गया होगा। एक महान गणितज्ञ श्रीनिवास रामानुजन ने एक सर्वसमिका का प्रयोग करके पाई का मान दशमलव के लाखों स्थान तक प्राप्त किया। कह देगा कि किसने एक सर्वसमिका का प्रयोग करके पाई का मान लाख दशमलव के लाखों स्थान तक प्राप्त किया था? किसने किए थे? भारतीय गणितज्ञ कौन थे? श्रीनिवास रामानुजन। श्रीनिवास रामानुजन ने। कौन थे? श्रीनिवास रामानुजन ने, जो दशमलव पाई का मान दशमलव के लाखों स्थान तक ज्ञात किए थे, प्राप्त किए थे। चलिए आगे बढ़ते हैं।
यदि वृत्त की त्रिज्या आर हो, वृत्त की त्रिज्या क्या हो, आर हो, और व्यास क्या हो, डी हो, वृत्त की त्रिज्या क्या हो, आर हो, और व्यास क्या हो, डी हो, तो क्या क्या Formula होता है जरा जान लीजिए, एकदम ध्यान से समझिएगा, यहाँ से महत्वपूर्ण है। तो वृत्त की त्रिज्या कहेगा तो व्यास बटे टू, व्यास बटे टू, वृत्त की त्रिज्या क्या होती है, व्यास बटे टू हो जाता है। वृत्त का व्यास कहेगा तो टू गुणे त्रिज्या, टू गुणे त्रिज्या अर्थात टू आर, इसको लिख सकते हैं डी बटे टू, क्या लिख सकते हैं, डी बटे टू, डी बटे क्या लिख सकते हैं, टू। लिखने में थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है, पहली पहली बार है। वृत्त की परिधि या परिमाप, वृत्त की परिधि या परिमाप कहेगा तो टू आर या पाई डी, टू आर या पाई डी, क्योंकि टू आर के जगह हम लोग इसको देखिए टू पाई आर को लिख सकते हैं टू आर और क्या लिख सकते हैं पाई, टू आर और क्या लिख सकते हैं पाई। तो टू आर की जगह कितना रख देंगे, टू आर की जगह कितना रख देंगे तो डी, क्योंकि टू आर बराबर क्या होता है डी, डी इसी को हम लोग डी लिख सकते हैं। व्यास बराबर क्या होता है, हमने डी बराबर क्या होता है टू आर, तो यहाँ टू आर रख देंगे। समझ में आ गया होगा। चलिए आगे बढ़ते हैं। वृत्त का क्षेत्रफल कहेगा तो pi r square, pi r square या one by four pi D square, यहाँ से मान रख दीजिएगा, आर का मान रख देंगे तो डी के रूप में हो जाएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं, समझ में आ गया होगा। वृत्ताकार वलय या छल्ला का क्षेत्रफल क्या होता है, वृत्ताकार वलय या छलका का क्षेत्रफल क्या होता है, तो pi into r square minus r square, pi into r square minus r square. चलिए आगे बढ़ते हैं। पहिया पहिया या चक्का द्वारा एक चक्कर में तय की गई दूरी, मतलब कोई पहिया रहेगा या चक्का रहेगा उसके द्वारा एक तय एक चक्कर में तय की गई कितनी दूरी तय करता है, कोई पहिया एक चक्कर में कितनी दूरी तय करता है, तो वृत्त के परिधि या परिमाप या पहिया या चक्का की परिधि जो होता है, मतलब कोई पहिया या चक्का एक चक्कर में कितना दूरी तय करेगा तो वृत्त की परिधि के बराबर करेगा, वृत्त की परिधि या परिमाप के बराबर तय करेगा या पहिया या चक्का की परिधि के बराबर तय करेगा। तो यहाँ कितना बराबर हो जाएगा तो two pi r, two pi r के बराबर हो जाएगा, टू पाई आर के क्या हो जाएगा बराबर हो जाएगा। मतलब पहिया द्वारा या चक्का द्वारा एक चक्कर में तय की गई दूरी कितनी होती है तो two pi r, two pi r होती है। कितना होता है टू पाई आर होता है। समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ जाते हैं। इकाई समय में पूर्ण चक्रों की संख्या, मतलब इकाई समय में कितना चक्कर पूर्ण किया उसकी संख्या और क्या होता है, तो इकाई समय में तय की गई दूरी, इकाई समय में तय की गई दूरी बटे वृत्त की परिधि, इकाई समय में तय की गई दूरी बटे वृत्त की परिधि। मतलब चक्रों की संख्या पूछेगा कि चक्कर कितना लगा दिए, तो जितना दूरी तय करेगा उसमें वृत्त की परिधि से भाग दे देंगे, वृत्त के परिधि से क्या करेंगे भाग देंगे। जब चक्रों की संख्या पूछेगा तो जितना दूरी तय करेगा उसमें वृत्त की परिधि से क्या करेंगे भाग देंगे, तो हमें क्या प्राप्त होगा चक्रों की संख्या। चलिए समझ में आ गया होगा, आगे बढ़ जाते हैं। अर्धवृत्त क्या है, अर्धवृत्त। तो व्यास वृत्त को दो बराबर भागों में बांटता है, व्यास जो होता है वृत्त को दो बराबर भागों में बांटता है, बांटता है, तो प्रत्येक भाग अर्धवृत्त कहलाता है। तो प्रत्येक भाग क्या कहलाता है अर्धवृत्त कहलाता है। व्यास जो होता है वृत्त को कई बराबर भागों में बांटता है, व्यास जो है वृत्त को दो बराबर भागों में बांटता है तो प्रत्येक भाग अर्धवृत्त कहलाता है। चलिए समझ में आ गया अर्धवृत्त क्या है? अर्धवृत्त क्या है? तो व्यास वृत्त को दो बराबर भागों में बांटता है तो प्रत्येक भाग अर्धवृत्त कहलाता है। अर्धवृत्त की त्रिज्या जो है व्यास बट्टे टू माने व्यास का आधा होता है। अर्धवृत्त की त्रिज्या भी व्यास का आधा होती है। अर्धव्यास का व्यास कहेगा तो टू गुने त्रिज्या होती है, टू गुने त्रिज्या होती है। अर्धवृत्त का परिधि या परिमाप कहेगा तो two pi r plus two r, pi r plus two r है, इसको ध्यान में एकदम समझना, बार बार यही गलती होता है सबसे। अर्धवृत्त की परिधि या परिमाप क्या होता है? तो pi r plus two r, pi r plus क्या होता है? Two r, pi r plus क्या होता है? टू आर, या इसे को लिख सकते pi r into pi plus two, pi plus क्या होता है? टू। डिटेल से हम जब जब हम जब हम लोग पढ़ेंगे तो वहां पर समझाएंगे बढ़िया से। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अब कहेगा अर्धवृत्त का क्षेत्रफल क्या होता है? तो पाई आर स्क्वायर बटे टू, पाई आर स्क्वायर बटे क्या होता है? टू, पाई आर स्क्वायर बटे टू। चलिए आगे बढ़ते हैं। वृत्त का चतुर्थांश, वृत्त का चतुर्थांश, वृत्त को जब चार बराबर भागों में बांटा जाता है तो प्रत्येक भाग क्या कहलाता है? वृत्त का चतुर्थांश कहलाता है। वृत्त को जब हम लोग चार बराबर भागों में बांट देते हैं तो वृत्त का प्रत्येक भाग चतुर्थांश कहलाता है। वृत्त का जो क्षेत्रफल होता है वन बाई फोर गुने pi r square, one by four गुने पाई आर स्क्वायर. चलिए वृत्त के चतुर्थांश की परिधि या परिमाप क्या होता है? तो पाई आर बटे two plus two r, pi r, pi r बटे टू प्लस टू आर या पाई बटे two plus two into r. चलिए आगे बढ़ जाते हैं। वृत्त का त्रिज्यखंड, वृत्त का त्रिज्यखंड, तो यदि किसी वृत्त की दो त्रिज्या तथा उसके संगत चाप से घिरे हुए क्षेत्र को वृत्त का त्रिज्यखंड कहते हैं। किसी वृत्त की दो त्रिज्या और उसके संगत चाप से घिरे हुए क्षेत्र को क्या बोलते हैं? वृत्त का त्रिज्यखंड बोलते हैं। वृत्त का क्या बोलते हैं? त्रिज्यखंड बोलते हैं। वृत्त का क्या बोलते हैं? त्रिज्यखंड बोलते हैं। यदि वृत्त के त्रिज्यखंड की त्रिज्या क्या हो? आर हो, और कोण क्या हो? थीटा हो, तो वृत्त के त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल बराबर क्या होता था? थीटा बटे तीन सौ साठ गुने पाई आर स्क्वायर, थीटा बटे तीन सौ साठ गुने पाई आर स्क्वायर, या इसी को लिख सकते हैं पाई थीटा आर स्क्वायर बटे तीन सौ साठ डिग्री, या इसी को लिख सकते हैं पाई आर स्क्वायर बटे तीन सौ साठ गुने थीटा, या इसी को ऐसे भी लिख सकते हैं पाई थीटा बटे सात सौ बीस गुने टू पाई आर स्क्वायर, या इसी को लिख सकते हैं एल बटे टू गुने आर, एल बटे टू गुने आर. चलिए समझ में आ गया होगा, आगे बढ़ जाते हैं। वृत्त के त्रिज्यखंड की चाप की लंबाई, वृत्त के त्रिज्यखंड की चाप की लंबाई, त्रिज्यखंड के चाप की लंबाई क्या होता है? तो थीटा बटे तीन सौ साठ गुने टू पाई आर, थीटा बटे तीन सौ साठ गुने टू पाई आर होता है, या इसी को लिख सकते हैं थीटा बटे एक सौ अस्सी गुने पाई आर, क्योंकि दूसरे काट दिए यहाँ पर, यहाँ या लिख सकते हैं इसको टू पाई आर बटे तीन सौ साठ गुने थीटा। चलिए आगे बढ़ते हैं, समझ में आ गया होगा। वृत्त के त्रिज्यखंड या परिधि का पर, या परिमाप बराबर तो थीटा बटे तीन सौ साठ गुने two pi r plus two r, two pi r plus क्या होता है? टू आर, या इसी को लिख सकते हैं Two R into pi theta बट्टे तीन सौ साठ प्लस वन, या लिख सकते हैं हम लोग एल प्लस टू आर. क्या लिख सकते हैं? एल प्लस का आर टू आर लिख सकते हैं। चलिए समझ में आ गया होगा, आगे बढ़ जाते हैं। अब वृत्त का वृत्तखंड, वृत्त का वृत्तखंड, तो किसी वृत्त में जीवा और उसके संगत चाप द्वारा घिरे क्षेत्र को वृत्त का वृत्तखंड कहते हैं। लघु वृत्तखंड, वृत्तखंड दो प्रकार के होते हैं, लघु वृत्तखंड और दीर्घ वृत्तखंड। त्रिज्यखंड भी दो प्रकार के, एक लघु त्रिज्यखंड और एक दीर्घ त्रिज्यखंड। वृत्त लघु वृत्तखंड का क्षेत्रफल कहेगा तो थीटा बटा pi r square minus one by two r square sine theta, या ये भी बोल सकते हैं। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। अगर हम लोग से पूछेगा दीर्घ, दीर्घ पूछ देगा दीर्घ वृत्तखंड का क्षेत्रफल, तो देख लीजिए इतना होता है। आप लोग खुद से यहाँ बढ़िया से याद कर जाइए। चलिए आगे बढ़ जाते हैं। छायांकित भाग का क्षेत्रफल जब पूछ देगा हमसे तो संपूर्ण भाग के क्षेत्रफल में अछायांकित भाग के क्षेत्रफल क्या करेंगे, घटा देंगे। देखिए यहाँ घटा देंगे, क्या करेंगे, घटा देंगे। जब छायांकित भाग का पूछेगा, अपने रंगा हुआ भाग का पूछेगा क्षेत्रफल, तो जो पूरा भाग रहेगा उसके क्षेत्रफल में अछायांकित भाग माने जो छायांकित नहीं है उसके क्षेत्रफल को क्या करेंगे, घटा देंगे। क्या करेंगे, घटा देंगे। समझ में आ गया होगा। यदि आप लोग को यह वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर करें। मिलेंगे कोई अगले, अगले वीडियो में।